आप सभी का स्वागत है माइनक्राफ्ट हिंदी गेमिंग में तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में एक बुक है एक एंचांटेड बुक तो मैं आपको आज पताऊंगा कि कैसे आप इसे यूस करते हैं तो यह बुक मुझे मिली है एक विलिजर से एक एंचांटेड बुक और यह है सिल्क टच तो हम अवारा जो यह देखिए सिल्क टच एंचांटेड बुक तो यह और एक यह मिला है फिशिंग रॉट लक आफ दे सी फॉर्स लोड फर्स अनब्रेकिंग टू तो पहले बात करते तो जब आप इसको लेते हैं तो आप किसी भी ब्लॉक को उसके जब भी आप उसे डिक करते हैं तो उसी स्टेट में आप उसे कलेक्ट कर सकते हैं तो हमें इसकी जुरत है क्योंकि हम एक मश्रूम फार्म मश्रूम आइलेंड बनाना चाहते हैं छोटा सा ताकि हम उसमें मश्र भी फाम भी बनाएंगे तो चलिए चलते हैं पहले आप अपनी पिकक्स लीजिए जैसे मुझे इसको करना है एंचांट तो मैंने डायमंड के लिए ताकि इसकी डूले डूरे बिलिटी बनी रहा है तो इसमें रखिए आपका एंचांटेट बुक सिल्क टाच और यह ऐसे जैसे की एक काबल स्टोन के पास चलते हैं स्टोन के पास चलते हैं उसे आप डिक करेंगे तो देखिए यह कॉबल स्टोन में नहीं कनवर्ट होता सीधे एक स्टोन आता है और जब आप नॉर्मल पिकक्स से इसे माइन करते हैं तो कॉबल स्टोन निकल के आता है तो य एक्सचर नहीं बिगाड़ना इस दिवाल का तो क्या करें देखने तो ब्लॉक्स मिल गए एक ब्लॉक्स यहां लगाया दूसर ब्लॉक्स यहां पर गड़ तो एक अच्छी बार और अगर आपका जो आपको हर बार एक वैपन एंचांट करने के लिए आपका जो एक्सपी लेवल है उसको सेक्रफाइस करना पड़ता है तो उसके लिए अगर आपके पास ज्यादा एक्सपी लेवल नहीं है तो अगर आपको विलेज मिलता है तो विलेज पीपल से आप ट्रेड कर सकते हैं बहुत अच्छी चीज है जैसे कि मैंने फिशिंग राट ट्र ना प्राइटरि चेक करना ना भूले कि वह आपको क्या दे सकते हैं तो आप चलते हैं मैंन्म कायल यालन पे इन यमारे मश्पीकांट पीकाफ के आप इसे प्लेस कर सकते हैं और एक बड़ा माइसीलियम फार्म बना सकते हैं तो हम खटे कर लेते हैं थोड़े बहुत इसे एक ब्लॉक से भी काम हो जाता है पर ठीक है तो चलिए थोड़े से मश्रूम सिकटा कर लें जवेर, टेसे काम है भीक बाहा है तो लेते हैं मेशम बाहा है तो इतने ब्लॉक्स हमारे लिए काफी हैं अब हम चलते हैं हमारे घर की तरफ चलिए ट्रेट हैं अब आप से अब घर की तो हम आ गए हमारे माइसीलियम ब्लॉक्स के साथ हमारे घर पर चलते हैं और ढूंदते हैं अच्छी जगह जहां पर हम हमारा चोटा माइसीलियम फार्म बना सकें तो चलिए तो मैंने एक जगे ढूंड़ी है इसको प्लेस करने के लिए इसको चीज कि आपको मैसीलियम को श्प्रेड होने में के लिए आपको बहुत सारी लाइटिंग के ज़रुवत पड़ती है यहीं कि इसको किसी चीज से कवर्ड नहीं होना चाहिए यहीं कि लाइट इसको पर बराबर आती रहनी चाहिए तो हमने यहां पर अपना मैसीलियम ब्लॉक प्लेस कर दिया है अब इसके आसपास हम डर्ड ब्लॉक लगा देते हैं कि वैसे अभी रात होने वाली है तो हम इसके ओपर टॉर्च इस लगा देंगे कि देखिए इसमें कि ग्रास में बन गई थी तो यह लगा दी हमने टॉर्च इस तो अब यह धीरे-धीरे मैसीलियम में कंवर्ट हो जाएगी अगर यहां पर ग्रास आती है तो उसको आप अपर घ्रास ब्लॉक में बनता है अपर अपर ब्लॉक लगा कर आप इस ट्राइक कर सकते हैं और इसे आप किसी भी ब्लॉक से कवर ना रखें इसे खुले में रख बनाए अगर और इसके उपर अच्छा लाइट सोर्स आना चाहिए तब जाकि यह मैसीलियम में कंवर्ट होता है तो यह तो हमने लगा लिया हमारा अब यह कंवर्ट हो जाएगा इसके लिए हम यहां पर खड़े नहीं रहेंगे तो मैं आपको बताता हूं कि मश्रूम कैसे प्लांट करते हैं तो आप पहले बोन हैं हमारे पास बोन नहीं है बोन लेकर आनी पड़ेगी तो हम उससे इंस्टन्ट मश्रूम का जो बड़ा ट्री होता है उससे बना सकता है कर लिया है यह देखिए मेरा जी डॉगी था इसका नाम मेंने रखा है पास और वह दो नए डॉगी है वह बेटे हमाँ पर तो अब एक के साथ ही शेलते हैं तो हम हमारा जो मुश्रूम प्लांट है किदर प्लेस करें यह देखिए यह एक ब्लॉक है जो यह कन्मोर्ट हो चुका है मास्वीलियम में इधर वाला ब्लॉक नहीं हुआ और यह आ गया जॉम्बी गुद नॉइट तो वैसे फैलता जाएगा पूरा मासीलियम सारे ब्लॉक्स में तो अब हम हमारा जो प्लांट है मश्रूम का वो पिधर लागाते हैं करेंगे और इसके बीच में रखिया अपना मश्रूम प्लांट यह देखे जैसे आप उसमें रखते हैं पानी से बरे गड़े में तो वह पुरा अब्सॉप कर लेता है वाटर अब इसके उपर हम बोन मील अप्लाई करेंगे कि देखें बड़ा होता है कि नहीं शायद यहां पर इसको स्पेस नहीं है इस पर ट्राइब करके देखें आपको वैसे ही लगाना पड़ता है इसे इस पर बोले लिए यह देखें ओ शेट को अन बच गए बिजार मश्रूम पांट यह देखें मैं कह रहा था कि इस इस पेस की बिरुद पड़ती है और हमें डैमेज में मिलाए क्योंकि हम इस ब्लॉक के अंदर स्पाउन हो गए थे यानि की फस गए थे कि मश्रूम ट्री हमारे इसमें स्पाउन हो चुका था तो ऐसे प्लांट करते हैं कि मश्रूम लाल वाला जो है वो यह वाला है इसे भी आप ऐसे ही प्लांट कर सकते हैं ब्राउन मश्रूम तो वैसे ही आप डर्ट ब्लॉक रखिए आसपास यह प्लांट करते हैं इसे और थोड़ा खाना का लेते हैं ताकि हमें फिर से डैमेज ना मिले हैं तो कि गूड यह देखे यह आ गया हमारा मिश्रूम ट्री वेरियंट 2 तो ऐसे हमारा जो मिश्रूम पार्म है वो बढ़ता जाएगा ऐसा आप लगा सकते हैं आराम से माइसीलियम देखे इधर आया है नहीं इन सब पर ग्रास आगई है तो आप इसे हटा दीजिए यह देखे यहां पर आगया अब यहां से पूरा स्प्रेड होके इधर उतर फैलता जाएगा यह सब तो ऐसे बनाए जाता है हमारा माइसीलियम फार्म वो क्रीपर आ रहा है पहले हम उससे निपट है कम ओन क्रीपा यह जम इसको बिठा देते हैं नो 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 फाक इन आप जिस्टूपीद स्टूपीड ओके हार बास इस्राइट तो यह था हमारा माइसिलियम फार्म आप इसे बनाते हैं माइसिलियम फार्म बना सकते हैं चोटा और वो हमारे मश्रूम ट्रीस दोनों तो इसे आप दूसरे बायोम को एक अलग बायोम में लेकर आ सकते हैं वैसे नियुक्त माइसिलियम ब्रेटा हैं मश्रूम ब्रेटा और पर मॉब स्पॉन नहीं होते हैं ओर यहां पर होसकते हैं कंद सवाना बायोम है और आप सवाना बायोम के ऊपर एक मैसीलियम बायोम बना रहे हैं इसलिए यहां पर स्पाउन होंगे वह बायोम पर डिपेंड करता है कि कौन सा बायोम है तो चलिए मिलते हैं आप से अगले भाग में मैंने एक टायमेंड पिक एक्स जो सिल्क टच एंचैंडमेंट से बनी है तो उसे आप बना सकते हैं उसे आप मैसीलियमे खटा करके अपना एक छोटा फाम बना सकते हैं और यह बहुत सारी चीजों में काम आते हैं तो अगली बार मिलेंगे आपसे एक नए एडवेंशर की तरफ जब तक के लिए देखते माइनक्राफ्ट हिंदी केमिंग मिलता हूं आपसे अगले भाग में बाई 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 सेया